जब मोदी जी ने बताया कि मैं इश्वर का दूत हूँ और मिजमेंदर देवी ये शक्ती है बीजेपी के ओफिशल हैंडल से ये तस्वीरे इस्तमाल की गई थी इन तस्वीरों में भगवान राम एक छोटे से बच्चे और उनकी उंगली पकड़ कर संबित पात्रा ने दुनिया को अचंबित कर दिया ये कहकर कि महाप्रभू भगवान जगननात नरेंदर मोदी के भक्त है अमूमन मैं व्यक्तिगत तोर से भी और कॉंग्रेस पार्टी राजनीती में धर्म पर डिबेट करने से परहेज करती है मुझे लगता है वो गलत है मुझे लगता है धर्म और आस्था बहुत पवित्र विश्य है उन पर राजनीती नहीं करनी चाहिए लेकिन करोणों हिंदू धर्म के अनुवाईयों की आस्था को अगर भारतिय जनता पार्टी के लोग मोदी भक्ती में चूड होके मोदी के अन्दुभक्त बनकर घमंड और एहंकार में अगर हिंदू देवी देवताओं का अपमान करेंगे हिंदू को करोणों हिंदू की आस्था पर ठेस पहुँचाएंगे तो चुप रहना संभव नहीं है और कल कुछ ऐसा ही हुआ भाजपा के राश्चे प्रवक्ता पुरी से उनके लोगसभा के उम्मीदवार संभित पात्रा ने दुनिया को अचंभित कर दिया ये कहकर कि महाप्रभू भगवान जगननात नरेंद्र मोदी के भक्त है इस बयान की जितनी निंदा की जाए उतनी कम है किसने आपको हक दिया है कि हिंदु देवी देवताओं के लिए ऐसे तिरस्कृत करने का काम करिए उनका अपमान करिए उनको नरेंद्र मोदी का भक्त बता रहे हैं आप और असलियत ये है कि जब कोहराम मचा तब जूटी माफी मागने की बात कर रहे हैं मैं उपवास करूँगा इतनी गलत बात कही थी पहले ही आकर कहना चाहिए था लेकिन क्या ये पहली बार हुआ है क्या ये पहली बार हुआ है कि हिंदु देवी देवताओं का नरेंद्र मोदी के समकष करके आप मान किया गया है बिलकुल भी नहीं ये तस्वीर आपको याद होगी प्रान प्रतिष्ठा के दौरान बीजेपी के उफिशल हैंडल से ये तस्वीरे इस्तमाल की गई थी इन तस्वीरों में भगवान राम एक छोटे से बच्चे और उनकी उंगली पकड़ कर एक व्यसक नरेंद्र मोदी उनको मंदर की ओर ले जा रहे है मैं हिंदु धर्म की अनुआई हूँ हिंदु धर्म को मानती हूँ ऐसे करोडों अनुआई है ये हमारी आस्था, हमारे विश्वास, हमारे धर्म के खिलाफ जो आपकी सोच है, उसको दिखाता है युग युगांतर से जो इश्वर इस ब्रह्मांड को चला रहा है उसको आप नरेंद्र मोदी का भक्त बता रहे है राम छोटे से बच्चे हैं मर्यादा पुर्शोत्तम राम सनातन धर्म का आधार उनको छोटा सा बच्चा बनाके मोदी जी उनको मंदिर ले जा रहे है और ऐसा भी नहीं है कि ये बड़ बोले बयान पहली बार आए है आपको याद होगा अयोध्या की प्रान प्रतिष्ठा और वहाँ पर श्री राम, प्रभू राम से जादा बड़े कटाउट हर खंबे पर नरेंद्र मोदी के लगे थे चंपत राय ने तो मोदी जी को भगवान विश्रू का अवतार ही बता डाला था आपको याद हो केंद्रे मंत्री गिरिराज सिंग जो अकसर उल जलूल बहियात बयानों के लिए जाने जाते हैं उन्होंने भी मोदी को अवतार बताया था BJP की पृत्याशी है बहुत प्रचलित प्रत्याशी है कंगरा रनौत जी पदम श्री उन्होंने श्री राम का अंश बताया है मोदी जी को उत्राखंड के पूर्व मुख्यमंत्री जिनको लड़कियों का जीन्स पहनना बहुत अखरता था उन्होंने भी तुलना जो थी तीरत सिंग रावत ने मोदी जी की भगवान से की थी साक्षी महराज ने तो बोला भगवान राम ही है नरेंद्र मोदी और असलियत एक और है असलियत ये है कि इन सब तुलनाओं का ये सोचा समझा प्रोपोगैंडा है जो नीचे से शुरू हुआ है और अब उस प्रोपोगैंडा से इतने आत्ममुग्द हो गए है नरेंद्र मोदी जी कि वो टेलिविजन के इंटल्व्यूज में अपने आपको इश्वर का दूद कहने लगे है अपने अंदर दैवी शक्ती कहने लगे है ये हो क्या गया है भाजपाईयों को हो क्या गया है नरेंद्र मोदी को किसने आपको लाइसंस दिया है कि आप हिंदू धर्म के देवी देवताओं का तिरसकार करें, उनका अपमान करें, कोई बता रहा है मैं गिलहरी हूँ, वो राम है, कोई बता रहा है वो एक बार दिन में खाना खाता, ये सब प्रोपोगैंडा का हिस्सा है, ये कुछ नहीं है, ये सोचा समझा प्रोपोगैं आपको पता है ना किम जॉंग, वो भी खुद को अपनी अंदर देविय शक्ती बताता है, इश्वर का स्वरूप बताता है, कहता है पिशाब नहीं करता है, ये किस तरह की बाते जो ये तानाशा होते हैं, ये ऐसी बाते करके आत्मुग्द रहते हैं, वही बात नरेदर मो हो गई कि भगवान को मोदी का भक्त बता डाला, और तब तब गाके नहीं स्पश्टी करण दिया, जब तक कोराम नहीं मचा, हमने मुद्दे को नहीं उठाया, जब हजारों करोणों अनुआईयों ने कहा कि ये घलत है, तब आपको स्लिप ओफ टंग याद आया, और मैं म मेडिया के साथियों की ट्वीट और पोस्स देखी, वो कहरें स्लिप ओफ टंग हो जाता है, अच्छा, ऐसा स्लिप ओफ टंग जब विपक्षी प्रवक्ताओं और नेताओं का होता है, तब तो आप लिंचिंग करते हैं, नोच खसोट लेते हैं उनको, इस पर क्यों आपक सननाटा है, असलियत ये है कि कोई सवाल बीजेपी से नहीं पूछा जाएगा, जब मोदी जी ने बताया कि मैं इश्वर का दूत हूँ और मिजमें अंदर देवी ये शक्ती है, तो मुझे लगा कि शायद पत्रकार महदयातनी आत्ममुग्ध हो गई इश्वर का है आपका, इसके चलते 45 साल में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी क्यों है, इसके चलते युवाओं के लिए रोजगार क्यों नहीं है, इसके चलते आपने आटा, दही, पढ़ाई, दवाई पर GST क्यों लगाया है, इसके चलते कमर तोड़, महंगाई क्यों है, अठारवी लोकसभा का चुनाओ बेरोजगारी पर, महंगाई पर, बढ़ती हुई गरीबी पर, महिला सुरक्षा पर, किसान की बदहाली पर, और मजदूर की मजबूरी पर, और हाशिये पर रह रहे पिछड़े दलित आदिवासी और गरीब समानेवर के लोगों की लड़ाई है, इसके अलावा कोई मुद्दा नहीं है पाच चरण का मतदान हो गया, और यहाँ पर इश्वर का सुरूप, इश्वर उनके भगत बताये जाने लगे इस इश्वर के सुरूप ने 21 लाग करोड का करजा किसानों पर लाद दिया, 205 लाग करोड का करजा देश पर लाद दिया, महिंगाई हर चीज में तिगुनी कर दी मजाक बनाकर अगर प्रशासन को मजाक बनाकर अगर किसी ने गवननस को रखा है तो वो मोदी जी ने रखा है और यहीं हिटलर करता था, हिटलर ने भी अपना एक प्रचार मंत्री हायर किया था, वो भी रेडियो टीवी पर वैसा ही काबिज रहता था जैसे यह रहते हैं, वहाँ पर भी इसी तरह का चरणवंदन होता था, असलियत यह है कि जो रंगी पुती छवी थी, उसका रंग जो रहेंगे मेरा अपना मानना है, कि ना उपवास से ना माफी से, इस देश के और दुनिया के करोणों हिंदू, जो प्रभु जगनात में विश्वास करते हैं, जो भग्वान राम में विश्वासर रखते हैं, जो हम सब क्या राध्य हैं, उनकी आस्था पर प्रहार हुआ है, और नरेंद्र मोदी को मांगनी चाहिए जो अपने आपको आजकल खुद भगवान का दूत बनाने लगे हैं ये क्या प्रोपगैंडा चल रहा है देश में देश के मुद्दों पर प्रधानमंत्री बात नहीं करना चाहते हैं और शीशे की तरह साफ है कि पांच चरण के मतदान क के बाद चार जून को ना भाजपा की सरकार बनेगी ना नरेंद्र मोदी इस देश के प्रधानमंत्री बनेंगे बजाए मुद्दों की बात करने के लगातार अपने मुद्दों से भटकाया है और असलियत यह है कि जिस व्यक्ति का इस चुनाओं में खुद का वजूद खतम होने जा रहा है जो विपक्ष को पानी पीपी के कोस्ता है जिसका पाकिस्तान प्रेम जिसका हिंदू-मुसल् हमें आज तक समझ में नहीं आया वो अपना महिमा मंदन करने के लिए पूरी प्रोपोगैंडा मशीन चल रही है मतलब ऐसी अंदभक्ती कि आप करोणों हिंदू की आस्था पर प्रहार करने को तैयार है यह बर्दाष्ट नहीं किया जाएगा किसी कीमत पर नहीं किया is an absolute insult to the faith that millions of Hindus that billions of Hindus have in their religion in our gods और माफी तो नरेंदर मोदी जी को मांगनी पड़ेगी यह सर्वता गलत है बिलकुल गलत है यह किसी कीमत पर स्वीकार नहीं है आपके सवालों का इस मुद्दे पर स्वागत है पहले मैं इस पर जवाब दूँगी अगर आप लोगे पास इस पर सवाल है तो मैं अनुगरहत रहूंगी पर यह सच है यह बिलकुल सच है कि मीडिया जो slip of tongue की दुवाई आज दे रहा है वो मीडिया विपक्ष के प्रवक्ताओं को तो नहीं ऐसी सहूलियत देता है विपक्ष के नेताओं की तो लिंचिंग करता है पूरे पूरे दिन बड़े बड़े बैंड लगा के शो करता है इस पर क्यों चुप है असलियत यह है कि हमारे दो नेता लोगतांतरिक तरीके से थोड़ा बहुत मदभेद में अगर कोई व्यक्तव दे दे तो 48 घंटे नहीं 72 घंटे 96 घंटे शो होगा लेकिन अगर BJP के अध्यक्ष, JP नडड़ा कहते हमें RSS, RSS की जरूरत नहीं है अब हम बहुत सक्षब हो गया है क्या सिर्फ फुटा हुआल मचा हुआ है RSS में और BJP में उसमें कोई चर्चा नहीं उसमें कोई शो नहीं क्या होcą सुन गे इस वकता गे पे क्यों चुप हैं कि मीडिया आप लोग इसका जवाब दीजिये, आप लोगके आंकरगर चुप हैं। आप क्यों चुप हैं. आप तो बोलिए मैम संबित पात्रा जब इस पूरे बयान पर बवाल मचा तो संबित पात्रा ने कहा है कि उनको बहुत पच्टावा है और वो तीन दिन का उपवास रखकर प्रैश्चित करेंगे तो क्या ये असल में उनका पच्टावा है या जो हंगामा मचा उसके बाद वो बैक फूट प हम तो सामने से स्पष्टी करन देते हैं, आप ने इतना इंतजार क्यूं किया, आप ने पहले गलत शब्द बोले, उसके बाद कोहराम मचा, लोगों की आस्था पर प्रहार हुआ, आपको पता चल गया कि यह आपके खिलाफ हो रहा है, जिस पुरी से आप चुनाव लड़ने वहां की जनता आप सिक्षुब्द हो गई, अब आप बोल रहे हैं मुझे पच्टावा है, मैं उपवास करूंगा, यह पहले व्यक्ति हैं जिन्नोंने भगवान का यह तिरसकार किया है, यह है भारतिये जनता पार्टी की वो फोटो, जो भारतिये जनता पार्टी के ओफि न चाहती हूं, इतना घबंड, इतना एहंकार कि आपने हिंदू देवी देवताओं को भी नहीं बक्षा, मतलब कुछ तो ईश्वर के प्रकोप से, ईश्वर के कोप से डरिये, और इस पर मीडिया की जो चुप्पी है, अगर आप बस अपनी आख बंद करके, और दिल पर ह कोई भी एक व्यक्ति खड़ाओ कर बता दे, अगर ये बैयान, किसी विपक्षी व्यक्ति ने दे दिया होता, तो अभी तक क्या होता, लिंच कर दिया होता है आपके और आपके आइंकर्स ने, नोच लिया होता आप लोगों ने, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है, बीजेपी के व्यक्ति ने कहा है, मीडिया चुप रहेगा आखों पर पट्टी मुं में दही जमाएगा